भारत में वैसे तो कई प्रकार की तुलसी देखने को मिलती है, लेकिन मोस्टली घरों में दो तरह की तुलसी देखने को मिलती है, जिसे हम कहते हैं रामा तुलसी और श्यामा तुलसी। बहुत से लोग इसे इसके नाम से कम और कलर से ज़्यादा पहचानते हैं, जिसको कहते हैं काली तुलसी और हरी तुलसी। जो काली तुलसी होती है इसे हम श्यामा तुलसी कहते हैं और हरे रंग की तुलसी को रामा तुलसी कहते हैं। मन में कई बार प्रश्न आता है कि कौन सी तुलसी हमें घर में लगानी चाहिए, वास्तु के हिसाब से कौन सी तुलसी घर में लगाना सबसे अच्छा होता है, हरी तुलसी या काली तुलसी। तुलसी का पौधा लगाते समय किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है और तुलसी लगाने के लिए कौन सा दिन कौन सा महीना सबसे अच्छा होता है, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। मेरे यूट्यूब चैनल satvik mann में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ आपके घर परिवार में सुख समृद्धि हमेशा बनी रहे। सनातन धर्म में तुलसी का पौधा बेहद ही पवित्र माना जाता है। तुलसी के पौधे में माँ लक्ष्मी का वास होता है, इसीलिए हिंदू धर्म में हर घर में तुलसी का पौधा लगा होता है। सुबह शाम तुलसी की पूजा की जाती है। कहते हैं जिस घर में तुलसी की सुबह शाम पूजा की जाती है वहाँ माता लक्ष्मी का स्थायी वास होता है। घर में हमेशा सुख शांति समृद्धि बनी रहती है। वैसे तो तुलसी आप कोई भी घर में लगा सकते हैं, रामा तुलसी या श्यामा तुलसी, दोनों ही तुलसी का एक समान स्थान होता है। तो पूजा के लिए कोई सी भी तुलसी आप यूज़ कर सकते हैं। हरी पत्ती की तुलसी जिसे हम रामा तुलसी, श्री तुलसी, भाग्यशाली तुलसी, उज्ज्वला तुलसी कहते हैं, इसकी पत्तियों को आप खा सकते हैं। ये खाने में मीठी होती है। श्यामा तुलसी दिखने में गहरे हरे रंग की, बैंगनी रंग की पत्तियों वाली तुलसी होती है, जिसे गहरी तुलसी, कृष्णा तुलसी के नाम से भी जाना जाता है। श्यामा तुलसी में औषधीय गुण ज़्यादा होते हैं रामा तुलसी से, इसीलिए श्यामा तुलसी अपने औषधीय गुणों के लिए ज़्यादा जानी जाती है। अदरवाइज कोई सी भी तुलसी, चाहे रामा तुलसी हो या श्यामा तुलसी, दोनों ही तुलसी आप अपने घर में लगा सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि तुलसी हमेशा विषम संख्या में ही लगाएं, एक, तीन या पाँच, इस तरीके से तुलसी का प्लांट आप अपने घर में लगा सकते हैं। दो, चार, इस तरीके से तुलसी घर में नहीं लगानी चाहिए। वास्तु के हिसाब से तुलसी का पौधा घर में लगाते समय किन किन चीज़ों का हमको ध्यान रखना है, तो चलिए जान लेते हैं। तुलसी लगाते समय दिशा का ज़रूर ध्यान रखें। तुलसी हमेशा पूर्व दिशा में लगाएं। अगर पूर्व दिशा में स्थान नहीं है तो तुलसी के प्लांट को आप बालकनी में या विंडो में भी लगा सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें कि बालकनी या विंडो में अगर आप तुलसी का प्लांट लगा रहे हैं तो वहाँ पर भी आपको उत्तर या उत्तर पूर्व दिशा में ही तुलसी का पौधा रखना है। तुलसी के प्लांट के पास साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि तुलसी का पौधा पूजनीय प्लांट है, तो इसके पास में कोई भी गंदगी, जूते चप्पल, झाड़ू, इस तरीके का सामान ना रखें। तुलसी के पौधे के पास में कोई भी कांटेदार वृक्ष जैसे कि कैक्टस का प्लांट होता है, गुलाब का प्लांट होता है, तो इन पौधों को ना लगाएं। इनके पास में आप केले का वृक्ष लगा सकते हैं। वैसे तो तुलसी का पौधा घर में नीचे लगाना चाहिए। अगर नीचे जगह नहीं है और किसी मजबूरी के कारण आपको तुलसी का पौधा छत पर लगाना पड़ रहा है तो वहाँ पर आप गमले में केले का वृक्ष तुलसी के पास में ज़रूर लगाइए और इन दोनों को एक साथ मोली से बांध दीजिए।
तुलसी के पौधे को लगाने के लिए कार्तिक मास के गुरुवार का दिन सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है। वैसे तुलसी आप किसी भी महीने के गुरुवार को लगा सकते हैं, लेकिन कार्तिक का महीना जिसमें हम तुलसी विवाह करते हैं वो महीना तुलसी का प्लांट लगाने के लिए सबसे अच्छा महीना माना जाता है। भगवान विष्णु को, भगवान कृष्ण को तुलसी सबसे अधिक प्रिय है, तो इनके भोग में और इनकी पूजा के समय तुलसी का यूज़ ज़रूर करना चाहिए। अगर आपके घर की तुलसी सूख गई है तो उसको उखाड़ कर ना फेंकें, तुलसी को उठाकर रख लीजिए, या तो आप इसे कहीं भी गंगा में, बहती नदी में जल में प्रवाहित कर दें, या कभी ऐसा होता है जब तुलसी के पौधे सूख जाता है और हमें तुलसी चाहिए होती है पूजा में, कृष्ण के भोग में, विष्णु पूजा में, तो तुलसी के सूखी लकड़ी को, तुलसी की जड़ को भी आप यूज़ कर सकते हैं। या सूखी तुलसी की माला बना करके आप भगवान विष्णु को, भगवान कृष्ण को पहना सकते हैं, खुद भी इस माला को पहन सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी माला मानी जाती है। घर बना रहे हैं तो तुलसी की जड़ बेसमेंट में ज़रूर रखें। ऐसा करने से घर में वास्तु दोष दूर होता है। अगर घर में बने हुए मकान में कहीं पर वास्तु दोष है तो उसे आप तुड़वा कर ठीक नहीं कर सकते हैं, तो पूर्णिमा के दिन तुलसी पर जल के साथ साथ दूध ज़रूर चढ़ाइए। ऐसा करने से आपके घर का वास्तु दोष दूर होता है। तुलसी का पौधा लगाते समय इन सब चीज़ों का आपको ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। उम्मीद करती हूँ दी गई जानकारी आपके लिए लाभदायक होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे छोटे छोटे उपाय मैं आपके लिए लेके आती हूँ वो आपको समय से मिल सके। तो चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।